अरे राहुल, हमने अपने बैलों की रस्सी तुमको पकड़ा दिया है और तुम देखे रहना, बैल दाएं बाएं भाग के न जाने पाए, तुम देखे रहना। और हम लोग अपने गांव के मेले में पहुंचने वाले हैं, आप लोग अपने अपने किराए 100-100 रुपये निकाल कर मुझे दे दीजिए। अरे मोदी, आप लोग 100-100 रुपये किराया मांग रहे हैं, बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं। अरे हम लोग तो 100-100 रुपये में अपने पूरे गांव का mela घूम लेते। अरे वो तो असदुद्दीन ओवैसी की बातों में मैं आ गया। इन्होंने कहा दूसरे गांव में बहुत बड़ा mela लगा है, चलो मोदी जी अपनी बैलगाड़ी लेकर जा रहे हैं सस्ते किराए में, वहाँ से मैं घूम आऊँगा। पता नहीं था कि ये 100-100 रुपये मुझसे लेते, मैं कभी इनकी बैलगाड़ी में नहीं जाता घूमने के लिए। अरे मोदी मुझसे 100 रुपये किराया ले रहे हैं और मुझे एकदम किनारे बैठा दिया, ऐसा लग रहा है कि मैं नीचे गिर पड़ूंगा। अरे राहुल, मैं तो mela पहुंचने वाला हूँ, बिजली का झूला वहाँ पे झूलेंगे। पिछली बार हम लोग झूला नहीं झूल पाए थे, इस बार हम लोग ज़रूर झूला को झूलेंगे। अरे योगी, मेरे बेटे राहुल को मत ले जाना झूले, बड़े वाले ऊंचे वाले झूले पे झूलाने के लिए, क्योंकि हमने बचपन में झूला झूला था, बहुत डर लग रहा था मुझे, कहीं मेरा राहुल डर गया तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। राहुल तुम मत जाना। अरे योगी, तुमको झूलना है तो तुम झूल लो। अरे मोदी जी, तुम्हारा ध्यान कहाँ पर है? देखो सामने कोई बैलगाड़ी को रुकवा रहा है। अरे राहुल रोक लो रोक लो, देखो बैलगाड़ी को कोई रुकवा रहा है, क्या बात है, जल्दी से पूछते हैं। अरे मोदी, तुम अपनी बैलगाड़ी की जरा भी परवाह नहीं करते, उतनी सारी बैलगाड़ी पर सवारी बैठा कर ले जा रहे हो। अरे akhilesh sir जी, इससे ज़्यादा मैं अपनी बैलगाड़ी में सामान लेकर जाता हूँ, इसमें सारे आदमी ही बैठे हैं। सर जी, गांव के पास में mela लगा हुआ बहुत बड़ा, आपको तो मालूम ही होगा। अरे मोदी, सामान ले जाने की बात अलग हो गई, इस पे इतने आदमी बैठा कर क्यों ले जा रहे हो आप, तो तुम्हारा चालान कटेगा। अरे akhilesh sir जी, एक ऐसी बात हुई, हमारी गाड़ी का चालान काटेंगे, आप मेरी गाड़ी का चालान नहीं काट सकते क्योंकि बैलगाड़ी का चालान नहीं कटता है। जी हाँ, मैं आपका चालान काटूंगा। आपकी बैलगाड़ी में सवारी जो बैठी हैं, कहीं उनसे सवारियों से आप पैसा तो नहीं लेते हैं? अरे akhilesh sir जी, मुझसे एक एक सवारी से 100-100 रुपये ये मोदी चाचा ले रहे हैं। अरे मोदी, ये तो राहुल बता रहा है एक एक सवारी से 100-100 रुपये ले रहे हैं, तो अब तो मोदी तुम्हारा चालान पक्का कटेगा। चलो 5000 रुपये चालान के निकालो। भाई लोग, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी प्रेस करें।